इस बॉडी को हमें ट्रांसफॉर्म करना है इस साल।
थोड़ा सा सेफली वर्कआउट करना पड़ेगा, शटर वटर गिरा के। ये काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट रहेगा जिससे कि आप अपने हर एक फूड के कैलोरीज को भी मेजर कर सकते हो।
Muscles Blaze, if you are watching please sponsor me. Bye, कल मिलना। तो अभी जस्ट मैं शावर लेके आया, मैंने सोचा कि एक छोटा सा बॉडी अपडेट आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। इस बॉडी को हमें ट्रांसफॉर्म करना है इस साल और जो भी वीक पार्ट है उसको स्ट्रॉन्ग बनाना है। वैसे तो मैंने ज़्यादा फैट नहीं गेन किया है होपफुली, तो एप्स थोड़े बहुत विजिबल है एंड शोल्डर भी ऑन पॉइंट है, नॉट लुकिंग बैड। जो भी वीक पार्ट है इस साल उस पर हम काम करेंगे। आप लोग को एक बार मैं बैक साइड से भी दिखा देता हूँ।
तो लास्ट एक हफ्ते से मैं जिम नहीं कर पा रहा था क्योंकि हमारे साइड लॉकडाउन होने के चलते हमारा सारा जिम क्लोज हो गया है और ख़ास करके वो जिम्स भी सारे क्लोज है जो कि मेन जिम है एनएच के बगल में है। मैंने प्लानिंग किया था कि मैं एक नए जिम में जाऊंगा, अच्छे जिम में जाऊंगा ताकि वहाँ का लाइटिंग भी अच्छा हो और डेडलिफ्ट्स और स्क्वाट्स भी मैं कर पाऊँ। बट फिर मैंने उस भाई से कॉल करके बात किया जहाँ मैं पहले जिम किया करता था, जो कि ओल्ड स्कूल टाइप था, मतलब कि वहाँ पे सारे प्लेट्स और मशीन्स लोहे के थे। उसने बोला कि जुगाड़ हो सकता है, थोड़ा सा सेफली वर्कआउट करना पड़ेगा शटर वटर गिरा के। तो मैंने बोला कि चलो ठीक है, कोई सीन नहीं है, कम से कम कुछ नहीं होने से अच्छा एटलीस्ट उतने भी एक्सेस है मेरे पास। क्योंकि मुझे याद है कि लास्ट लॉकडाउन में मेरा गैप हुआ था 3 से 4 महीने का, तो मेरा बॉडी पूरा डाउन हो गया था, फैट स्टोर कर लिया था, मसल भी जितना गेन किया था मैंने एक डेढ़ साल लगा के वो भी सारा लॉस हो गया था। तो उस चीज़ को मैं दोबारा से एक्सपीरियंस नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि दोबारा से फिर रीगेन करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आप लोग को मैं आज का वर्कआउट, अच्छा सा वर्कआउट शेयर करूँगा। बाकी देखते हैं कि वो अलाउ करता है कि नहीं रिकॉर्ड करने के लिए।
I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just.
सो, एक चीज़ आप लोग नोटिस करना कि जब हम अपना वर्कआउट मिस करते हैं तो उस वक्त हम अपने डाइट को भी लेकर काफ़ी लापरवाह हो जाते हैं। ऐसा ही कुछ मेरे साथ हो रहा था। कल मैंने कोई भी प्रोटीन नहीं दिया अपने बॉडी को क्योंकि मैं लास्ट वीक से वर्कआउट नहीं कर रहा था, और कल मैंने इसलिए भी नहीं दिया क्योंकि मेरे पास अंडे नहीं थे और कल मौसम भी काफ़ी ख़राब था तो मैं बाहर भी नहीं जा सकता था। एंड uh, इसी के साथ मुझे ये चीज़ रियलाइज़ हुआ कि वे प्रोटीन बहुत ही इंपॉर्टेंट है ऐसे टाइम के लिए। तो कल फिर मैंने एक वे प्रोटीन ऑर्डर किया जो कि 3 से 4 दिन में आ जाएगा। तो मैं आप लोगों को कुछ ऐसे गलती को शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में जो कि स्किनी लोग जनरली करते हैं और कभी-कभी मैं भी करता हूँ। देखो, हम स्किनी लोगों का दो सबसे मेजर प्रॉब्लम ये होता है कि हमारा मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है काफ़ी, एंड सेकंड हमें भूख नहीं लगता है, मतलब हमारा एपेटाइट काफ़ी लो होता है, मतलब कि हमें भूख नहीं लगता है जल्दी, जिसके चलते मैं अक्सर स्किनी लोगों को यही एडवाइस करता हूँ कि आप लिक्विड कैलोरीज के थ्रू अपने बॉडी में कैलोरीज डालो क्योंकि वो थोड़ा सा ईजी होता है और कन्वीनियंट भी होता है। एंड बहुत टाइम तो हमें ऐसा लगता है कि हम इनफ कैलोरीज खा रहे हैं, उसको हम मेज़र नहीं करते हैं, बट वो अक्सर डेफिसिट में होता है, नहीं तो मेंटेनेंस में होता है। लेकिन अगर आप अपने कैलोरीज को मेजर करके खाना शुरू करोगे और फोर टू फाइव हंड्रेड के सरप्लस में रहते हुए कंसिस्टेंटली दो से तीन मंथ भी आप खाते हो तो अच्छे डिफरेंस को आप नोटिस करोगे अपने बॉडी में। सबसे बड़ा एक मिस्टेक यही लोग करते हैं कि वो अपने कैलोरीज को मेजर नहीं करते हैं। जो लोग भी स्किनी लोग देख रहे हो तो please start measuring your calories. उसके लिए आप एक छोटा सा वेइंग मशीन ले सकते हो। तो आप अपने फूड के वेट को मेजर करके खाना शुरू करो और उसके लिए आप एक छोटा सा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो इस दो से तीन सौ के वेइंग मशीन पे। ये काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट रहेगा जिससे कि आप अपने हर एक फूड के कैलोरीज को भी मेजर कर सकते हो।
So after having this meal हमें बाहर जाना है ओट्स लेने। क्यों? क्योंकि मुझे एक शॉर्ट्स वीडियो बनाना है ओट्स रेसिपी के लिए, बट अभी ओट्स बिल्कुल भी नहीं है यहाँ पे। तो बाहर जाएंगे, कुछ इंग्रेडिएंट्स लेंगे एंड उसके बाद मैं आपको सेकंड और थर्ड मिस्टेक्स को शेयर करूँगा।
I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight.
इसका क्या प्राइस है? तो मैं सामान लेके आ गया हूँ जिसमें कि बनाना, ओट्स, दूध और डार्क चॉकलेट। सो ये कुछ इंग्रेडिएंट चाहिए हमें एक tasty and healthy oats recipe के लिए। तो मैं सोच रहा हूँ कि जो भी अब रेसिपीज़ वाले वीडियोस आएंगे मैं उनको शॉर्ट्स फॉर्म में डालूंगा। तो अब मोस्ट फ्रिक्वेंटली शॉर्ट वीडियोस भी आएंगे इस चैनल पे। ऐसे नहीं कि वो फालतू शॉर्ट्स होंगे, इंफॉर्मेटिव शॉर्ट्स होंगे, नहीं तो रेसिपी वाले शॉर्ट्स होंगे। तो पहले अभी शॉर्ट्स वीडियो शूट कर लेते हैं, फिर आप लोग से मिलते हैं शॉर्ट्स वीडियो के बाद एंड अपना सेकेंड मिस्टेक शेयर करते हैं जो कि स्किनी लोग करते हैं।
After few minute mix oats, then उसको फ्रिज में डालने के बाद उसमें banana and dark chocolate mix करें। Now enjoy the recipe and check out more video. तो मैंने अपना शॉर्ट्स शूट कर लिया है और वो इस वीडियो से पहले आएगा और उस शॉर्ट्स में मैंने बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ओट्स रेसिपी शेयर किया है, देख सकते हो आप। इसमें मैंने डार्क चॉकलेट का यूज़ किया है क्योंकि डार्क चॉकलेट में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। Please definitely try this recipe.
Guess it's been a while since I fell in love. But after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny. My heart is always with you. My head's always stuck in time. Love, let me go. Cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go. Time wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape. Can you let them all wash away? Let it all wash away, cause I don't wanna feel the pain.
तो मैंने इन दोनों सप्लीमेंट को दो तीन दिन पहले ही ऑर्डर किया था। ये है मसल्स ब्लेज का फ्यूल वन और ये मैंने रॉ मंगवाया है। रॉ इसलिए क्योंकि रॉ थोड़ा सा कंपेरेटिवली फ्लेवर्ड से सस्ता पड़ता है और ये काफ़ी अच्छा एक बजट में आपको सबसे बेस्ट सप्लीमेंट मिलेगा। मैं इसको बहुत पहले से यूज कर रहा हूँ एंड इसने अभी तक मेरे लिए काफ़ी अच्छा काम किया है। एंड सेकेंड सप्लीमेंट जैसा कि आप लोगों को पता होगा मसल्स ब्लेज का क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट, जो कि मेरा फेवरेट सप्लीमेंट है। अब मैं दो तीन महीनों से वे नहीं यूज कर रहा था, बट अभी मंगाना पड़ा क्योंकि अभी थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूरत पड़ रहा था इसका। तो वे प्रोटीन लेने से काफ़ी कन्वीनियंट और इजी हो जाता है आपको अपने प्रोटीन गोल को हिट करने में। तो मैं रिकमेंड करता हूँ कि अगर आपका डाइट से नहीं पूरा होता है प्रोटीन तो प्लीज़ do add supplement, और ऐसे बजट फ्रेंडली सप्लीमेंट को तो आप ऐड कर ही सकते हो। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ से परचेज कर सकते हो। Muscles Blaze, if you are watching please sponsor me.
Jump करो, जंप करो, यस, चलो जाओ जाओ, बाय, कल मिलना, bye bye bye.
So second common mistake जो कि मोस्ट स्किनी लोग करते हैं वो ये कि वो अपने वर्कआउट को कभी भी ऑर्गेनाइज नहीं करते हैं और अपने प्रोग्रेस को कभी भी ट्रैक भी नहीं करते हैं। तो आप कोई सा भी स्प्लिट फॉलो कर रहे हो तो प्लीज़ उसको ऑर्गेनाइज करो, मतलब कि कौन से स्पेसिफिक डे में कौन सा एक्सरसाइज करना है, को कितने सेट्स करने हैं, कब फेलियर जाना है। और अगर आप अपने वर्कआउट को ऑर्गेनाइज करके रखोगे और आप अपने प्रोग्रेस को ट्रैक करोगे, मतलब कि अपने प्रोग्रेसिव ओवरलोड को अच्छे से परफॉर्म करोगे। जैसे कि अगर लास्ट टाइम आपने बेंच प्रेस लगाया होगा तो अगर आपने उस चीज़ को ट्रैक किया होगा और कहीं लिखा होगा तो आपको पता होगा कि अगले नेक्स्ट वर्कआउट सेशन में आपको कितना वेट बढ़ाना है या फिर कितना रेपिटेशन बढ़ाना है। Please don't make this mistake. आप अपने वर्कआउट को अच्छे से ऑर्गेनाइज करो, उसको राइट डाउन करो ताकि आप फ्यूचर में उसको अच्छे से ट्रैक कर सको। सो अभी बात कर लेते हैं थर्ड सबसे कॉमन मिस्टेक्स के बारे में, जो कि I also use to do it, but आपको वो चीज़ नहीं करना है। वो है कि हम एक सेम वर्कआउट स्प्लिट पे काफ़ी लंबे समय तक स्टिक रहते हैं, जिसके चलते स्टार्टिंग में तो आप ग्रो करोगे, अच्छे मसल्स को गेन करोगे, but at some point of time आपका बॉडी यूज टू हो जाएगा, प्लेट्यू हिट कर जाएगा, फिर वो ग्रो करना बंद कर देगा। तो मेक श्योर कि अगर आप किसी सेलिब्रिटी का भी वर्कआउट प्लान फॉलो कर रहे हो या फिर किसी का फॉलो कर रहे हो तो उसको छः से आठ वीक से ज़्यादा मत फॉलो करो, और आठ से छः वीक के बाद उसमें आप कुछ चेंजेस लाओ ताकि आप अपने बॉडी को शॉक देते रहो और मसल्स को चैलेंज करो ताकि वो ग्रो करे। And at last I want to say कि एक अच्छा रिकवरी दो अपने बॉडी को। आपको ज़रूरत नहीं है कि आप सिक्स डे ही ट्रेन करो, आप पाँच दिन ट्रेन करो, अच्छा रेस्ट दो, रिकवरी दो एंड देन सब कुछ टाइम पे छोड़ दो। और मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करना चाहूँगा। आपको और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने हैं तो यहाँ पे नहीं तो यहाँ पे कोई भी आ जाएगा जगह पे, आप उसको क्लिक करके देख सकते हो। And please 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 do subscribe to the channel. That's all for this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।